हेलो एवरीवन, सभी लोगों का स्वागत है फ्रेंड Unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Exam Made Easy channel पे, और मैं Rajesh Sharma आप लोगों का स्वागत करता हूं। और सबसे पहले फ्रेंड इस चैनल को आप लोग सभी लोग सब्सक्राइब करें। और बहुत इम्पोर्टेंट सेगमेंट में लेके आ रहा हूं ज्योग्राफी, जिसके अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें हम लोग करेंगे, वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी और फिजिकल ज्योग्राफी। तो लेट्स बिगिन फ्रेंड। और सबसे पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बता दूं, आप लोग जानते होंगे, बट Unacademy इंडिया का बेस्ट स्पेक्टेकुलर अनपैरेलल प्लेटफॉर्म है, लर्निंग प्लेटफॉर्म है। तो बिल्कुल आप लोग ज्वाइन करें, Subscription लें, जिससे आपकी preparation बेहतर हो जाए। सबसे पहले फ्रेंड अगर आप ज्वाइन करते हैं, देखो दो तरह का कोर्स है, एक तो आपका प्लस का कोर्स है और एक आपका आइकॉनिक कोर्स है। दोनों में से कोई भी ज्वाइन कर सकते हैं, बट आइकॉनिक ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इसमें आपको स्टडी के साथ साथ आपको प्रॉपर गाइडेंस भी प्रोवाइड की जाती है और गाइडेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड। अगर आपके पास बेहतर strategy है, अगर रणनीति है, तो आप बिल्कुल सिविल सर्विसेज कोई भी एग्जाम को आप क्वालिफाई कर सकते हैं। ज्वाइन करने पर आपको फ्रेंड डेली live क्लासेस मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलता है, बिल्कुल प्लान किया हुआ लाइव टेस्ट है, क्विज प्रोग्राम है, Unlimited Access कर पाते हैं आप जितने दिन के लिए आपने Subscription लिया है, 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका है। सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप को आप लोग डाउनलोड कर लें, इससे आपको सारे क्लास के नोटिफिकेशन वगैरह मिलते रहेंगे। और मेरा नाम Rajesh Kumar Sharma है, बहुत सारे लोग परिचित नहीं होंगे क्योंकि इस चैनल पे मैं पहली बार ये क्लास ले रहा हूँ। Unacademy में तो काफ़ी दिनों से हूँ, बट इस चैनल में मेरी ये फर्स्ट क्लास है और काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस रहा है फ्रेंड। 18 ईयर से IAS एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहा हूँ, काफ़ी लोगों का सिलेक्शन हुआ है। और ज्योग्राफी के लिए काफ़ी दिनों से पूरे एक ज्योग्राफी में काफ़ी दिनों से काफ़ी लंबा अनुभव रहा है फ्रेंड ज्योग्राफी में। और मेरा टेलीग्राम लिंक भी है, इसको आप सब्सक्राइब कर लें। <clears throat> टेलीग्राम लिंक को सब्सक्राइब कर लें, तो इससे आपको सारे क्लास के नोटिफिकेशन, नोट्स वगैरह सारे आपको मिलते जाएंगे, क्योंकि मेरी बहुत सारी क्लासेस होती हैं, Unacademy में भी क्लासेस होती हैं, स्पेशल क्लासेस भी है, यूट्यूब पे भी क्लासेस हैं, तो बहुत सारी क्लासेस होती हैं, तो सारी क्लासेस आपको मिलते चले जाएंगे। रोहित पटेल जी बिल्कुल good evening, Aman Kumar good evening, Manisha Mehra good evening, सभी लोगों का स्वागत है। ज्वाइन करने पर आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं और बहुत सारे कोर्सेज आपके चल रहे हैं फ्रेंड, प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, इंटरव्यू के लिए, राइटिंग स्किल, एसे, ऑप्शनल, तो एक ही प्लेटफॉर्म पर आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। अगर हम लोग फी को देखते हैं फ्रेंड, तो प्लस की, प्लस का जो फी स्ट्रक्चर है ऑफलाइन से कंपेयर करोगे तो काफ़ी कम है। गोपीनाथ जी बिल्कुल गुड इवनिंग। इसमें अगर सिक्स मंथ से देखेंगे थ्री इयर्स तक के लिए तो आपका ये फी डिस्प्ले कर रहा है। मेरे कोड को यूज़ करें RKS10, इसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, काफ़ी आपको फ़ायदा हो जाएगा। अगर उससे कंपेयर करेंगे घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं। आइकॉनिक का अगर देखते हैं फ्रेंड, तो आइकॉनिक के अंतर्गत आपका वन ईयर, टू ईयर और थ्री इयर्स है, ये आपका फी डिस्प्ले हो रहा है। मेरे कोड को यूज़ करें RKS10, इसमें भी आपको डिस्काउंट मिलेगा, जिसमें आपको गाइडेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा। Unacademy की बेस्ट टीम आपको गाइड करेगी, जो अपने आप में बहुत अच्छी है, क्योंकि रणनीति ही सबसे, अगर आपके पास अगर रणनीति है, अगर strategy है, तो आप बिल्कुल अच्छे तरीके से एग्जामिनेशन को आप क्वालिफाई कर पाएंगे, आसानी से कर पाएंगे। और आप इसको पर मंथ भी आप पे कर सकते हैं इजी ईएमआई के थ्रू। ऑप्शनल काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ऑप्शनल बिल्कुल डिसाइड कर लें जो भी आपको लेना है ऑप्शनल, आपका बैकग्राउंड क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है, उसके आधार पर। और ऑप्शनल भी आपका फ्रेंड सिक्स मंथ से लेकर थ्री इयर्स तक के लिए है, जिसमें भी आपको इसमें भी डिस्काउंट मिल जाएगा। और Unacademy combat program I think सब लोग पार्टिसिपेट कर रहे होंगे। तो Unacademy कॉम्बैट प्रोग्राम आपका अल्टरनेट संडे ये प्रोग्राम होता है फ्रेंड, थर्टी फर्स्ट जून को होगा ग्यारह बजे, पैंतालीस मिनट का ये सेशन होता है, सिक्सटी क्वेश्चन रहेंगे, थर्टीन कॉम्बैट्स प्रोग्राम होगा और छः सेक्शन कवर किया जाएगा, रिलेटिव स्कोरिंग होगा और अल्टरनेट संडे होगा। और आपका सेल्फ इवैल्यूएशन के लिए नेशन वाइड आपकी रैंकिंग होगी, तो आप बिल्कुल आप अपना मूल्यांकन कर सकते हैं और अपने जहाँ पे कमी है उसको आप दूर कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ये प्रोग्राम है Unacademy कॉम्बैट, ज्वाइन करें। दो हज़ार इक्कीस के लिए, दो हज़ार बाईस के लिए, दो हज़ार तेईस के लिए आपका ये प्रोग्राम चल रहा है। इसमें कल ही आपका एक बैच स्टार्ट हुआ है दो हज़ार इक्कीस के लिए, एक बाइलिंगुअल बैच है, एक हिंदी का बैच है और एक इंग्लिश बैच है। उसी तरह से दो हज़ार बाईस के लिए तीन बैच हैं जो टॉप एजुकेटर के द्वारा है। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपका है फ्रेंड। दो हज़ार तेईस के लिए तीन बैच है, एनसीईआरटी का अलग से बैच है। और आइकॉनिक प्राइस जो आपका फ्रेंड है ये हाइक हो रहा है, तो इसको बिल्कुल जल्द से जल्द आप लोग ज्वाइन करें।
एक आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट आपका है फ्रेंड कि कॉम्बो ऑफर है, जिसमें आप जीएस और ऑप्शनल के साथ काफ़ी कम फी में एडमिशन ले सकते हैं। वन ईयर के लिए सेवेंटी थाउजेंड केवल है, जिसको आप फिफ्टी एट हंड्रेड पर मंथ में पे कर सकते हैं। और आपका एक साल के लिए, दो साल के लिए नाइन्टी नाइन सिक्स एट्टी है, जिसमें आप फोर थाउजेंड आपको पे करना होगा। और वन एक लाख इक्कीस हज़ार आपका तीन साल के लिए है जीएस और ऑप्शनल के लिए, जिसमें आपको केवल थर्टी थ्री हंड्रेड आपको पे करना है। तो लेट्स बिगिन फ्रेंड, और मेरा कोड है RKS10, बिल्कुल यूज़ करें, आपको निराशा नहीं होगी। काफ़ी बेहतर तरीके से आपको गाइडेंस उपलब्ध किया कराया जाएगा सारे नोट्स वगैरह के लेवल पे। और इस चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सकता है मैक्सिमम करें। आपकी आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत होगी फ्रेंड। तो लेट्स बिगिन। हम लोग आज केवल बात करेंगे ज्योग्राफी में आपको क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, क्या strategy होनी चाहिए और मैं कैसे आपको गाइड करूंगा, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फ्रेंड आपका आज ज्योग्राफी के syllabus के अंतर्गत इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और इसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे फ्रेंड कि हम लोग को क्या-क्या चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में। सबसे पहले आपको बता दें फ्रेंड कि ज्योग्राफी जो आपका है ये आपके प्रीलिम्स के लिए, प्री के लिए और मेन के लिए, दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ज्योग्राफी में आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें सेगमेंट क्या-क्या होता है, अगर हम लोग सेगमेंट की बात करें तो ज्योग्राफी में आपका तीन सेगमेंट आपका है फ्रेंड, तीन सेगमेंट आपका है। एक तो आपका होता है फिजिकल ज्योग्राफी, एक आपका है फिजिकल ज्योग्राफी भौतिक भूगोल, फिजिकल ज्योग्राफी है। दूसरा आपका होता है friend world, world human and economic geography, world and human and economic geography. और तीसरा आपका होता है इंडियन ज्योग्राफी, तीसरा आपका है इंडियन ज्योग्राफी, भारत का भूगोल, ठीक है, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया। तो ये तीन सेगमेंट हैं। <clears throat> हाँ, syllabus जो आपका है, हाँ बिल्कुल syllabus से कर रहे हैं। देखो syllabus जो आपका है वो इंग्लिश में टर्म रहेगा, जो हिंदी रहेगा वो मैं आपको बता दूंगा, और थोड़ा इंग्लिश भी जरूरी है फ्रेंड। तो प्री और मेन के लिए आपको इसमें काम करना है, और हम लोग, मैं आपको जो बताऊंगा वो प्री और मेन दोनों के लिए बताऊंगा। जो फिजिकल ज्योग्राफी का जो आपका पोर्शन है, world human and economic geography है और आपका इंडियन ज्योग्राफी है। जो world human and economic geography है इसको भी हम लोग दो भागों में मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, दो भागों में इसको पढ़ाता हूं friend. World human economic geography में एक आपका है महाद्वीपीय अध्ययन, जिसको बोलते हैं हम लोग कॉन्टिनेंटल स्टडी, महाद्वीपीय अध्ययन।
एक महाद्वीपीय अध्ययन आपका हो जाएगा जिसको कॉन्टिनेंटल स्टडी बोलते हैं, और दूसरा आपका होता है कि संसाधन भूगोल, ठीक है, दूसरा आपका है संसाधन भूगोल या ह्यूमन एंड इकोनॉमिक ज्योग्राफी, संसाधन भूगोल। जो महाद्वीपीय अध्ययन है तो महाद्वीपीय अध्ययन के अंतर्गत जैसे नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, ठीक है, अफ्रीका है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, जितने भी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ओशनिया आपका हो गया, उसके बाद फिर आपका यूरोप है और आपका एशिया है। तो इसमें महाद्वीपीय अध्ययन करेंगे, एक एक महाद्वीप के बारे में पढ़ेंगे। विभा यादव जी गुड इवनिंग। और संसाधन भूगोल के अंतर्गत जिस तरह से देखो, ये अगर जब नॉर्थ अमेरिका पढ़ रहे हो, साउथ अमेरिका पढ़ रहे हो, तो ये सारे चीजों को हम लोग एक एक तर, तरह से इसको हम लोग स्टडी करेंगे। और संसाधन भूगोल के अंतर्गत ये सब सारे चीजों को हम लोग इसमें पढ़ लेंगे। उसके बाद भी मैं आपको वर्ल्ड का, वर्ल्ड का मैं आपको एग्रीकल्चर कराऊंगा, वर्ल्ड का एग्रीकल्चर, ठीक है, वर्ल्ड के जो मिनरल्स हैं, खनिज संसाधन हैं, इसके बारे में बात करेंगे, वर्ल्ड के मिनरल्स हैं, एग्रीकल्चर हैं, उसके बाद इंडस्ट्री है, वर्ल्ड इंडस्ट्री है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर आपका ट्रेड एंड ट्रांसपोर्ट है, इसके बारे में बात करेंगे, वर्ल्ड के बारे में बात करेंगे जो एनसीईआरटी की बुक में लिखी है उसके तरह से, जो आपका भूगोल सिद्धांत भाग दो है। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे ह्यूमन ज्योग्राफी देखेंगे, वर्ल्ड का ह्यूमन एंड पॉपुलेशन ज्योग्राफी देखेंगे फ्रेंड, जिसमें आपका मानव भूगोल है, जनसंख्या भूगोल है, जनसंख्या के कुछ सिद्धांत हैं, इन सब चीज़ों पर हम लोग चर्चा करेंगे। और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे फ्रेंड यहाँ पर जितने भी महत्वपूर्ण ट्राइब्स वगैरह हैं इसके बारे में बात करेंगे। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे IAS एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप पीसीएस एग्जाम दे रहे हैं, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है सेगमेंट आपका। और उसी तरह से आपका फिजिकल ज्योग्राफी है, तो फिजिकल ज्योग्राफी के अंतर्गत आपका जैसे भू आकृति विज्ञान है, जैसे आपका जियोमार्फोलॉजी है, उसके बाद फिर आपका क्लाइमेट है, आपका ओशनोग्राफी है, आपका बायोज्योग्राफी है। ये चार सेक्शन आपका इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड। ये चार सेक्शन, सेक्शन को हम लोग पूरा देखेंगे। और मैं आपको एस्ट्रोनॉमी भी बता दूंगा, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी क्योंकि एक नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, सौर मंडल क्या है, सोलर सिस्टम क्या है, आकाश गंगाएं क्या होती हैं, तो जितने भी एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड चीजें हैं एक क्लास लेकर डेढ़ घंटे की क्लास लूंगा, एक क्लास में मैं पूरा आपको एस्ट्रोनॉमी समझा दूंगा, बिग बैंग थ्योरी क्या होता है, ठीक है, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, इन सब चीजों के बारे में बता देंगे तो आपका एक कोहेरेंस बना रहेगा। तो एस्ट्रोनॉमी से स्टार्ट करेंगे हम लोग। और प्लान हमारा ये है फ्रेंड कि कैसे करना है, प्लान ये है तो सेवन डेज जो हमारा वर्क रहेगा, सेवन डेज के अंतर्गत मैं तीनों सेक्शन को लेके चलूंगा।
जिस तरह से आपका मंडे और ट्यूसडे आपका रहेगा, इस दिन हम लोग बात करेंगे फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में, और वेडनेसडे और थर्सडे आपका रहेगा फ्रेंड, तो इसके अंतर्गत हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी के बारे में बात करेंगे। और फ्राइडे सैटरडे जो आपका रहेगा फ्रेंड, इसमें हम लोग इंडियन ज्योग्राफी के बारे में बात करेंगे और संडे को हम लोग एमसीक्यू करेंगे। तो ये हमारा प्लान है, इस तरह से हम लोग इन सब चीज़ों पर ऐसो चर्चा करेंगे। क्लियर है? तो फिजिकल ज्योग्राफी आपका है और एक एक syllabus में सबसे पहले क्या बताऊंगा कि क्या क्या पढ़ना, क्या क्या फिजिकल ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है, वर्ल्ड और ह्यूमन इकोनॉमिक ज्योग्राफी है, इसके बारे में मैंने आपको बताया ही, इसके बारे में क्या, इसमें क्या पढ़ना है, इंडियन ज्योग्राफी है, इसमें क्या करना है आपको। तो ये जो पूरा पोर्शन आपका रहेगा, अगर अच्छे तरीके से कंप्लीट करते हैं तो आपका काफ़ी बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें हो जाएगी और साथ में आपका एमसीक्यू भी आपका होते जाएगा। ठीक है, तो सभी लोगों का स्वागत है फ्रेंड। अब हम लोग बात करते हैं आपका एक तो शॉर्ट syllabus क्या है उसके अकॉर्डिंग देखेंगे हम लोग। सबसे पहले देखते हैं फ्रेंड आपका फिजिकल ज्योग्राफी। ठीक है, तो फिजिकल ज्योग्राफी के अंतर्गत क्या क्या चीजें हैं। फिजिकल ज्योग्राफी के अंतर्गत इसको चार भागों में बांटा गया है फ्रेंड, इसको चार भागों में बांटा गया है फिजिकल ज्योग्राफी को। इसको आमतौर पर वर्ल्ड ज्योग्राफी बोला जाता है, लेकिन ये ज्योग्राफी का तीन क्लासिफिकेशन है। तो फिजिकल ज्योग्राफी के अंतर्गत आपका हो गया geomorphology, climatology and oceanography and आपका बायोज्योग्राफी। ये चार सेक्शन इसमें शामिल है। ठीक है ना। तो एक एक सेक्शन करके हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको परिचित करूंगा कि इसमें क्या क्या चीजें आपको पढ़नी है। ठीक है, बिल्कुल सामान्य भाषा में बात करूंगा। सबसे पहले आपका है जियोमार्फोलॉजी। ठीक है, जियोमार्फोलॉजी का ये इंग्लिश वर्ड है, इसको हम लोग बोलते हैं भू आकृति विज्ञान। ठीक है, हम्म, very good very good Aman Kumar ji. Sir पांच मेंबर आपकी क्लास एक ही फोन से देख रहे हैं। अच्छा अच्छा, ठीक है, चलो ठीक है, बहुत अच्छा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं फ्रेंड कि फिजिकल ज्योग्राफी जो आपका हो गया, बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का। आज फर्स्ट क्लास है, इसी कारण थोड़ी संख्या कम है और आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करें तो ज़्यादा संख्या लोगों को कम्युनिकेट करें। तो जियोमार्फोलॉजी जो आपका है ये फिजिकल ज्योग्राफी का एक पार्ट है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, भू आकृति विज्ञान। ठीक है, जियोमार्फोलॉजी जो आपका फ्रेंड है, ये जियोमार्फोलॉजी जो आपका है, इसका इसको हम लोग लिथोस्फेयर भी बोलते हैं। ठीक है, क्लाइमेटोलॉजी को हम लोग एटमॉस्फेयर भी बोलते हैं, ओशनोग्राफी को हम लोग हाइड्रोस्फेयर भी बोलते हैं, और बायोस्फीयर जो आपका है, बायोज्योग्राफी को हम लोग क्या बोलते हैं, बायोस्फीयर बोलते हैं।
मतलब क्या हो गया? स्थल मंडल, वायुमंडल, जल मंडल और जैव मंडल, ठीक है। जैव मंडल ही जो आपका क्या है, जैव मंडल आपका एडवांस रूप में क्या पढ़ते हैं अलग से आपके कोर्स में। जैव मंडल का जब एडवांस रूप होता है तो क्या बोलते हैं उसको? उसको बोलते हैं पर्यावरण। क्या बोलते हैं? पर्यावरण, जो आपके syllabus में है, इन्वायरमेंट, ठीक है, environment and ecology, environment and ecology इसको हम लोग बोलते हैं। तो बायोज्योग्राफी का ही एडवांस रूप क्या है? बायोज्योग्राफी का ही एडवांस रूप आपका क्या हो जाएगा? Environment and ecology. तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे? <clears throat> अमीषा प्रधान जी बिल्कुल गुड इवनिंग। सबसे पहले हम लोग क्या बात करेंगे फ्रेंड? जियोमार्फोलॉजी। तो जियोमार्फोलॉजी आपका हिंदी में क्या बोलते हैं? भू आकृति विज्ञान, और सरल भाषा में क्या बोलते हैं? स्थल मंडल। मतलब स्थल के ऊपर जो आकृतियां हैं उसको है सो हम लोग इसमें स्टडी करते हैं। इसके अंतर्गत क्या क्या पढ़ना है आपको? इसमें पढ़ना है आपको ओरिजिन ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई। हिंदी में भी बोल दूंगा, बाकी हिंदी में ही मैटर रहेगा। ओरिजिन ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, इसके पीछे क्या सिद्धांत है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और मुख्य जो सबसे प्रमुख सिद्धांत हैं, बिग बैंग सिद्धांत है, बिग बैंग सिद्धांत के बारे में बात करेंगे, ठीक है। स्वाति वेलकम। तो आपका पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में द्वैतवाद सिद्धांत है, अद्वैतवाद सिद्धांत है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका है वो है बिग बैंग थ्योरी। बहुत साधारण सा कॉन्सेप्ट है कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद आपका है इंटीरियर ऑफ द अर्थ, मतलब पृथ्वी के अंदर जाते हैं, पृथ्वी के अंदर जो आपका है, पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है, जैसे पृथ्वी के ऊपर में आपको पर्वत है, पठार है, मैदान है, झील है, ठीक है, पठार है, माउंटेन है, नदियां हैं, ठीक है, बहुत सारी चीजें आपको दिख रही है। उसी तरह से पृथ्वी के जब अंदर जाते हैं, हम्म, ठीक है, उसी की तरह क्या करते हैं फ्रेंड, अगर आप पृथ्वी के अंदर जा रहे हैं, पृथ्वी के अंदर जाने पर क्या आपको मिल रहा है, तो पृथ्वी के अंदर जाने पर आपको क्या मिलता है? क्रस्ट है, मेंटल है, कोर है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो क्रस्ट का, क्रस्ट, क्रस्ट क्या है, मेंटल क्या है, कोर क्या है, अपर क्रस्ट है, लोअर क्रस्ट है, अपर मेंटल है, लोअर मेंटल है, आउटर कोर है, इनर कोर है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, डिसकंटिन्यूटी क्या होता है, डिसकंटिन्यूटी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो डिसकंटिन्यूटी जो आपका होता है फ्रेंड, मोहो डिसकंटिन्यूटी है, गटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी है आपका, ये सब क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। जब, जब आप पृथ्वी के अंदर जा रहे हैं तो किस प्रकार की आकृतियां आपको, थोड़ी लंबी क्लास चलेगी आज, ठीक है। तो पृथ्वी के अंदर जा रहे हैं तो क्या टेम्परेचर राइज कर रहा है या टेम्परेचर कम हो रहा है, टेम्परेचर राइज क्यों कर रहा है, इसी से रिलेटेड आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत है जिसको मॉर्गन साहब ने दिया था। लावा क्या होता है, मैग्मा क्या होता है, what is the difference between lava and magma, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। एस्थेनोस्फीयर क्या होता है, प्लेट, प्लेट कैसे प्लेट, प्लेट की मोबिलिटी कैसे होती है एस्थेनोस्फीयर के ऊपर, इन सब चीजों के बारे में हम लोग, पृथ्वी के आंतरिक भागों के बारे में जानकारी कैसे प्राप्त होती है हम लोगों को, कोई तो जाके अंदर देखा नहीं है, कैसे जानकारी होती है, तो वेव्स के द्वारा जानकारी होती है, सेस्मिक वेव्स के द्वारा जानकारी होती है। पी वेव्स क्या होता है, एस वेव क्या होता है, एल वेव क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। और पी एस एल वेव जो है इसके, इसका भी क्लासिफिकेशन है पी और एस का, इसके बारे में बात करेंगे। बड़ा ही मजेदार है इंटीरियर ऑफ द अर्थ, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके बाद आपका अगला टॉपिक है जियोमॉर्फोलॉजी का रॉक्स क्या होता है, ठीक है, रॉक्स क्या होता है, आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं ना रॉक, ठीक है, तो रॉक्स क्या होता है फ्रेंड, इसके बारे में, रॉक्स का फॉर्मेशन कैसे होता है, टाइप्स ऑफ रॉक्स क्या है, इग्नियस रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक्स है, क्या क्लासिफिकेशन है, फॉर्मेशन ऑफ रॉक के बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर आपका रॉक साइकिल क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो रॉक में भी आपका है इग्नियस रॉक का फॉर्मेशन कैसे होता है, सेडिमेंट्री रॉक्स का फॉर्मेशन कैसे होता है, मेटामॉर्फिक रॉक का फॉर्मेशन कैसे होता है, रॉक साइकिल क्या होता है, इसके बारे में हम लोग बिल्कुल विस्तृत चर्चा करेंगे रॉक्स के अंतर्गत। आज के हम लोग syllabus में बात करेंगे। फोल्डिंग क्या होता है, फॉल्टिंग क्या होता है, मतलब वलन क्या है, वलन क्या होता है, भ्रंश क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। कुल मिलाकर जो आपका भू आकृति विज्ञान है, जियोमॉर्फोलॉजी है, ये दो शक्तियों से मिलकर बना हुआ है। एक आपका है एक अंतर्जात बल, पृथ्वी के अंदर से लगने वाला बल, और दूसरा क्या है बहिर्जात बल, पृथ्वी के बाहर से लगने वाला बल, मतलब endogenetic forces and exogenetic forces. तो ये दो फोर्सेस के माध्यम से किस प्रकार की आकृतियों का निर्माण होता है स्थल पर, क्रस्ट पर, उसी को हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी बोलते हैं। तो सबसे पहले ओरिजिन ऑफ द अर्थ को देखेंगे, फिर इंटीरियर ऑफ द अर्थ मतलब पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, पृथ्वी की आंतरिक संरचना क्या है, चट्टान के प्रकार देखेंगे, वलन क्या होता है, फॉल्टिंग क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर आपने नाम सुना होगा, पढ़ा भी होगा आपने, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं, मैं बिल्कुल बेसिक से आपको बताऊंगा फ्रेंड। वोल्केनो क्या होता है, वोल्केनो क्या है, ठीक है, ज्वालामुखी क्या होता है, तो ज्वालामुखी क्या होता है, लावा क्या है, मैग्मा क्या है, magma on surface called lava, तो लावा का कैसे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है, लावा का, लावा का कैसे निष्कर्षण होता है, मैग्मा कैसे बाहर निकलती है, इसके पीछे कौन सा रीजन है, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कैसे काम करती है, इसके बारे में बताएंगे आपको। उसके बाद वोल्केनो का डिफिनेशन क्या होता है, वोल्केनिसिटी क्या होता है, ज्वालामुखी क्या है, ज्वालामुखीयता क्या है, ज्वालामुखी के प्रकार क्या होते हैं, इसके बारे में, ज्वालामुखी का जो इरप्शन होता है, वोल्केनो का जो इरप्शन होता है, जो उद्भेदन होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों बोलेंगे फ्रेंड, क्योंकि ये सेमी साइंटिफिक सब्जेक्ट है, तो इंग्लिश से दूर नहीं भागना है, इंग्लिश के वर्ड आपको ध्यान में रखने हैं, तभी आप प्रश्न सही कर पाएंगे। फीजर इरप्शन क्या होता है, दरारी उद्भेदन क्या होता है, सेंट्रल इरप्शन क्या होता है, केंद्रीय उद्गार क्या होता है, ज्वालामुखी के और सारे कौन कौन से प्रकार होते हैं, ज्वालामुखी, कोई भी ज्वालामुखी है उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ज्वालामुखी का स्ट्रक्चर क्या होता है, वॉल्केनिक पाइप क्या होता है, ठीक है, क्रेटर क्या होता है, कॉल्डेरा क्या होता है, सल्फेट्रा क्या होता है, मोफिटी क्या होता है, सल्फर डाइऑक्साइड गैसेस क्यों निकलती हैं, उससे क्या होता है, क्लाइमेट चेंज का, तो सारी चीजें इससे रिलेटेड है। वोल्केनो का डिस्ट्रीब्यूशन क्या है पूरे वर्ल्ड में, फायर रिंग क्या होता है, जहां जहां डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन है वहां पर वोल्केनो का एरप्शन हो रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। अर्थक्वेक क्या होता है, भूकंप क्या है, भूकंप का डिफिनेशन क्या है, भूकंप की परिभाषा क्या है, भूकंप उत्पन्न क्यों होते हैं, भूकंप उत्पन्न क्यों होते हैं, भारत को कितने भूकंप सेस्मिक जोन में बांटा गया है, इसके बारे में, भूकंप का पता कैसे लगाते हैं, भूकंप का पता कैसे लगाते हैं, पी वेव है, एस वेव है, एल वेव है, किस किस वेव के द्वारा ज्यादा भूकंप का प्रभाव होता है, इसके बारे में बताएंगे। उसके बाद सिस्मोग्राफ क्या होता है, सिस्मोग्राफ क्या होता है, रिक्टर स्केल क्या होता है, अर्थक्वेक इंटेंसिटी क्या होती है, प्लेट टेक्टोनिक का क्या रिलेशन है अर्थक्वेक से, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे फ्रेंड कि आखिर भूकंप जो उत्पन्न होते हैं, जैसे सुनामी का नाम सुना होगा, अर्थक्वेक के साथ आपको सुनामी बताऊंगा, 2004 में हिंद महासागर में सुनामी आया, इसके बारे में बताएंगे। तो ये पूरा आपका वोल्केनो है, अर्थक्वेक है। उसके बाद फिर आपका वेदरिंग है। वेदरिंग मतलब क्या होता है, अपक्षय क्या होता है, अपक्षय क्या होता है, किसी चट्टान का टूटना अपक्षय होता है। चट्टान क्यों टूटते हैं, बहुत सारे कारण होते हैं चट्टान टूटने के। तो भौतिक अपक्षय होता है, रासायनिक अपक्षय होता है और जैविक अपक्षय होता है, मतलब फिजिकल वेदरिंग है, केमिकल वेदरिंग है, बायोलॉजिकल वेदरिंग होता है, इसके बारे में बताएंगे। उसके बाद आपका इरोजन क्या होता है, अपरदन क्या होता है, अपरदन के बारे में बताया जाएगा। और अपरदन के अंतर्गत जिस तरह से लैंडफॉर्म्स क्या होता है, स्थलाकृतियां क्या होती है, स्थलाकृतियां, लैंडफॉर्म्स को क्या बोलते हैं, स्थलाकृतियां, जैसे नदियों के द्वारा, फ्लोबियल नदियों के द्वारा, एओलियन वायु के द्वारा, ग्लेशियल ग्लेशियर के द्वारा किस प्रकार की स्थलाकृतियां का निर्माण होता है। नदियों के द्वारा तो युवा अवस्था है, प्रौढ़ावस्था है, वृद्धावस्था है, किन किन अवस्थाओं में किस प्रकार के नदियों के द्वारा आपका अपरदनात्मक स्थलाकृतियों का निर्माण होता है और निक्षेपात्मक स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। बिल्कुल रेणुका जी गुड इवनिंग। और जैसे आई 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 शेप वैली क्या है, वी शेप वैली क्या होता है, इसके बारे में, गॉर्ज कैसे का, का फॉर्मेशन कैसे होता है, रैपिड्स क्या होते हैं, वाटरफॉल का फॉर्मेशन कैसे होता है, इसके बारे में बताएंगे। प्लंज पुल क्या होता है और रेगिस्तानी क्षेत्र में वायु के द्वारा किस प्रकार के स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, इसके बारे में बात करेंगे। बहुत सारे प्रकार के स्थलाकृतियां, सैंड ड्यून क्या होता है, बजाडा क्या होता है, बहुत सिंपल है। मैं आपको आज तो केवल इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, कल से बताना शुरू करूंगा।
ग्लेशियर, जो ग्लेशियर होते हैं उसमें किस तरह का लैंडफॉर्म्स का निर्माण होता है, बहुत सारे इसमें है आपके। बिल्कुल सभी लोगों का स्वागत है। ममता यादव जी गुड इवनिंग, सभी लोग जुड़े रहें, ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स शेयर करते जाओ। अब हम लोग बात करेंगे, ये तो हमारा जियोमॉर्फोलॉजी हो गया, क्लास में सारी चीजें आपको याद हो जाएंगी। मेरी क्लास की यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है फ्रेंड कि आप क्लास में रहोगे तो आपको जो पढ़ना है पढ़ो, आप मेरे क्लास से जुड़े रहो, आपको सारी चीजें क्लास में याद हो जाएगी, एक एक चीजें। क्योंकि मैं ज्यादा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देता हूं, मैं ज्यादा अवधारणा के विकास पर ध्यान देता हूं कि आपका कॉन्सेप्ट कैसे बिल्ड होगा। बिल्कुल टिप्स पे सारी चीजें होंगी, बिल्कुल सारी चीजें टिप्स पे होगी, भूआकृति विज्ञान वगैरह सारी चीजें टिप्स पे होगी। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये बताओ कि भूआकृति विज्ञान क्या होता है, जियोमॉर्फोलॉजी, भूआकृति या स्थल मंडल क्या होता है, आपको सिर्फ ये बोलना है कि स्थल के ऊपर जो आकृतियां आपको दिखती हैं, ये आकृतियों के बारे में हम लोग, ये जो स्थलाकृतियां हैं, इन्हीं स्थलाकृतियों के बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं, यही भूआकृति विज्ञान है। और भूआकृति विज्ञान बोलो या स्थल मंडल बोलो, जो बोलना है बोलो, ये आपकी मर्जी, ठीक है ना। और ये जो भूआकृतियां होती हैं, ये भूआकृतियों का निर्माण जो होता है, पृथ्वी के अंदर से लगने वाला बल, बल और पृथ्वी के बाहर से लगने वाला जो फोर्स होता है, उसके द्वारा ये भूआकृतियों का निर्माण होता है, ठीक है ना। यही भूआकृति विज्ञान, कितना सिंपल है देखो। दूसरा आपका फ्रेंड है क्लाइमेटोलॉजी। क्लाइमेटोलॉजी जो आपका है, इसको बोलते हैं जलवायु विज्ञान। इसको क्या बोलते हैं? जलवायु विज्ञान बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? वायुमंडल, वायु का मंडल। जैसे स्थल का मंडल है उस तरह से वायु का मंडल। अगर वायुमंडल ना हो तो कोई लाइफ नहीं है, ठीक है। हाँ सर, एक क्वेश्चन है, हम लोग आपके साथ ऑप्शनल भी पढ़ रहे हैं तो भी वहाँ पढ़ा रहे हैं, आप यहाँ अलग से टॉपिक कराएंगे क्या? ठीक है, देखो इसमें जो चीजें हैं, कुछ कुछ टॉपिक इसमें अलग रहेगी फ्रेंड, कुछ कुछ टॉपिक अलग रहेगी। ये सामान्य अध्ययन के रूप में है, आप वहाँ पर, आप वहाँ पर ऑप्शनल के रूप में पढ़ रहे हैं। तो जैसे इंडियन ज्योग्राफी है तो इंडियन ज्योग्राफी में बहुत सारी चीजें मैं टेबल वगैरह लेके आऊंगा जो आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी इंफॉर्मेटिव रहेगा। इंडियन ज्योग्राफी में बिल्कुल टेबुलर फॉर्म में आएगा। वर्ल्ड ज्योग्राफी तो आपने पढ़ा ही नहीं है, वर्ल्ड ज्योग्राफी जो आपका जीएस में है, कॉन्टिनेंटल स्टडी आपने तो किया नहीं है, तो आप ऐसो कर सकते हैं, ठीक है। एक घंटा ही समय निकालना है आपको, नो प्रॉब्लम। तो क्लाइमेटोलॉजी के अंतर्गत हम लोग देखते हैं फ्रेंड, आपका एटमॉस्फेयर क्या होता है। सभी लोग, आप लोग ऐसो एक बार शेयर कर दें सभी लोग। तो एटमॉस्फेयर क्या है, तो एटमॉस्फेयर के अंतर्गत जिस तरह सबसे पहले क्या है कि स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन, वायुमंडल में क्या है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट गैस हैं वायुमंडल में। नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, ओजोन है, बहुत सारे जो गैस है उनका क्या रोल है, उनका, उनकी क्या भूमिका होती है, जो महत्वपूर्ण गैस है, CO2 का क्या, क्या भूमिका है, नाइट्रोजन की क्या भूमिका है, ऑक्सीजन की क्या भूमिका है, जितने भी महत्वपूर्ण गैस हैं इसके बारे में बात करेंगे।
एटमॉस्फेयर में स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे फ्रेंड। स्ट्रक्चर के अंतर्गत क्या बात करेंगे, जिस तरह से आपका क्षोभ मंडल है, ट्रोपोस्फेयर है, स्ट्रेटोस्फेयर है, मेजोस्फेयर है, आयनोस्फेयर है, थर्मोस्फेयर है, एग्जोस्फेयर है, इसकी हाइट क्या है, ठीक है, इसकी हाइट क्या है, क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है, आयन मंडल है, ओजोन मंडल है, ताप मंडल है, बाह्य मंडल है, इंग्लिश हिंदी दोनों बोलूंगा। तो ये ये इसकी इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट कितनी है, इसकी विशेषता क्या है, ट्रोपोपाज क्या है, स्ट्रेटोपाज क्या है, मेजोपाज क्या है, ओजोन मंडल की क्या विशेषता है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर आपका ये तो आपका हो गया स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन। दूसरा आपका होता है टेम्परेचर, तापमान। तापमान की क्या भूमिका है, तापमान के बारे में बताएंगे। जो सूर्य के द्वारा जो रोशनी आती है, सूर्य के द्वारा जो इंसोलेशन प्राप्त करते हो, हीट बजट क्या होता है, हीट बजट क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र क्या होता है, ट्रॉपिकल रीजन क्या है, टेम्परेट रीजन क्या है, पोलर रीजन क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। तापमान का वितरण कैसे होता है, जो सूर्य की किरणें आती हैं और शॉर्ट वेव में आती हैं, जब ये टेरेस्ट्रियल रेडिएशन होता है, पृथ्वी के द्वारा जो आ, आ, मतलब जो रेडिएशन होता है वो कैसे होता है, वो लॉन्ग वेव में होता है, इसके बारे में बात करेंगे। तापमान से जुड़ा हुआ है आपका वायु दाब पेटियां, प्रेशर बेल्ट आपका जुड़ा हुआ है फ्रेंड। प्रेशर बेल्ट क्या होता है, निम्न वायु दाब पेटियां क्या है, उच्च वायु दाब पेटियां क्या है, तो इसके बारे में बात करेंगे। निम्न वायु दाब पेटी कहाँ मिलेगी, उच्च वायु दाब पेटी कहाँ पर मिलेगी, और निम्न वायु दाब, ये वायु दाब से क्या जुड़ा हुआ है, टेम्परेचर से आपका जुड़ा हुआ है प्रेशर बेल्ट, प्रेशर बेल्ट से बेल्ट से आपका क्या जुड़ा हुआ है, पवन, ठीक है, व्यापारिक पवने, पछुआ पवने, trade winds, westerlies, easterlies, polar winds, easterlies और पोलर विंड्स एक ही आपका है, इसके बारे में बात करेंगे। व्यापारिक पवने क्या होती हैं, तो ये तापमान से जुड़ा हुआ है आपका क्या, वायुदाब पेटियां, और वायुदाब पेटियां से ही क्या जु, आपका जुड़ा हुआ है फ्रेंड, जो महत्वपूर्ण पवने हैं। तो ये तो आपका स्थलीय पवने हो गई। जो अपर एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। जेट स्ट्रीम क्या होता है, जेट स्ट्रीम का निर्माण कैसे होता है, जेट स्ट्रीम कितने प्रकार के हैं, ठीक है, ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है, पोलर जेट स्ट्रीम है, इसके बारे में बात करेंगे। भारतीय मानसून को कैसे प्रभावित करती है, इसके बारे में बात करेंगे हम लोग। उसके बाद फिर आपका जो फेरल सेल है, हेडली सेल है, पोलर सेल है, इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे क्लाइमेटोलॉजी के अंतर्गत। आगे आपका है विंड सिस्टम, आपका मैंने बताया ही है। क्लाउड्स का फॉर्मेशन कैसे होता है, क्लाउड्स क्या होता है, बादल क्या होते हैं, बादल के प्रकार क्या हैं, वर्षा वर्षण के प्रकार क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। टाइप्स ऑफ रेनफॉल जो आपका होता है इसके बारे में बात करेंगे। कुहासा क्या होता है, फॉग क्या होता है, स्मॉग क्या होता है, मिस्ट क्या होता है, वर्षा के प्रकार क्या होते हैं, संवहनीय वर्षा क्या है, पर्वतीय वर्षा क्या है, चक्रवातीय वर्षा क्या होता है, साइक्लोन क्या होता है, एंटी साइक्लोन क्या होता है, टेम्परेट साइक्लोन क्या होता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या है, उष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या है, प्रति चक्रवात क्या है, और आपका मेजर क्लाइमेटिक टाइप जो होता है, मतलब पूरे विश्व में जो जलवायु के प्रकार हैं, इसके बारे में इसको हम लोग स्टडी करेंगे फ्रेंड। तो ये सब सारी चीजें यहाँ पर आपकी इंपॉर्टेंट हैं। अगला हम लोग बात करते हैं फ्रेंड आपका ओशनोग्राफी के बारे में। ओशनोग्राफी मतलब क्या हो गया, जल मंडल। ओशनोग्राफी मतलब क्या हो गया, जल मंडल हो गया। तो ये जो आपका जल मंडल है या महासागरीय विज्ञान है, ओशनोग्राफी मतलब महासागरीय विज्ञान हो गया। इसके बारे में क्या देखते हैं, ओशन रिलीफ क्या होता है। ओशन रिलीफ मतलब समुद्र के अंदर जाने में आपको क्या क्या चीजें देखने को मिलेगी। महाद्वीपीय मग्न तट है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, कॉन्टिनेंटल स्लोप है, डीप सी प्लेन है, गुएट है, रिज है, जो आकृतियां आपको देखने को मिलती है, इन आकृतियों के बारे में। ट्रेंच क्या होता है, मेरियाना ट्रेंच का आपने नाम सुना होगा। तो महाद्वीपीय मग्न तट है, इसकी क्या इसका इसकी क्या परिभाषा है, महाद्वीपीय ढाल की क्या परिभाषा है, कहाँ से कहाँ तक ये पाए जाते हैं, तो ये जल मंडल के बारे में देखा जाएगा। उसके बाद फिर आपका टेम्परेचर क्या होता है, ओशन टेम्परेचर क्या आपका है, ओशन टेम्परेचर बारे में बात करेंगे। महासागरीय तापमान क्या होता है, महासागरीय तापमान को निर्धारण करने वाले कौन कौन से कारक हैं, लवणता क्या है, सैलिनिटी क्या होता है, सैलिनिटी को कैसे मापा जाता है, इसके बारे में देखेंगे फ्रेंड। ओशन डिपॉजिट क्या होता है, ओशन डिपॉजिट क्या होता है, महासागरीय निक्षेप क्या होता है, समुद्र के अंतर्गत किस प्रकार के डिपॉजिट पाए जाते हैं, किस प्रकार के जो निक्षेप है, बहुत सारे प्रकार हैं, इसके बारे में बात करेंगे। और महासागरीय धाराएं क्या होती है, करंट क्या होता है, ठीक है, डीप वाटर करंट क्या होता है, सैलो वाटर करंट क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। वाटर करंट की कैसे इसका मूवमेंट होता है, महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक होते हैं, प्रशांत महासागर की जो धाराएं हैं, ठीक है, और अटलांटिक महासागर की धाराएं हैं, हिंद महासागर की धाराएं हैं, जितने भी आपके प्रकार, जितने जो महासागर हैं उनकी जो धाराएं हैं, गर्म जलधारा है, ठंडी जलधारा है, कैसे इसका मूवमेंट होता है, गल्फ स्ट्रीम आपका है, आपका लेब्राडोर है, इक्वेटोरियल करंट है, ये सारे करंट के बारे में आपको बताएंगे। एल नीनो है, लानीना है, इसके बारे में आपको बताएंगे। जो महत्वपूर्ण पेरू करंट है, बहुत सारे जो महत्वपूर्ण करंट है। एल नीनो क्या होता है, एल नीनो का मतलब क्या है, लानीना क्या है, इसका क्या मतलब होता है, वेव्स क्या होता है, ठीक है, तरंगे क्या है, ज्वार क्या होता है, इब क्या होता है, भाटा क्या होता है, तो ये आपका ओशनोग्राफी के अंतर्गत हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे फ्रेंड बायोज्योग्राफी में, जिसमें सॉइल क्या है, सॉइल मिट्टी का निर्माण कैसे होता है, सॉइल का ओरिजिन कैसे होता है, सॉइल का टाइप कैसे होता है, सॉइल के प्रकार क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। बायोम के बारे में बात करेंगे, major biome of the world, biome क्या होता है, जियोम क्या होता है फ्रेंड। और ये जो इकोसिस्टम है और फूड चेन है, ये आप पर्यावरण में पढ़ेंगे फ्रेंड। इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन वगैरह जो है ये सब आप किसमें पढ़ेंगे, पर्यावरण में पढ़ेंगे। और ये बायोज्योग्राफी का जो एडवांस रूप है, बायोज्योग्राफी का जो आपका एडवांस रूप है, ये एडवांस रूप ही क्या है, ये एडवांस रूप आपका क्या है, environment and ecology, environment and ecology आपका है, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी। तो ठीक है फ्रेंड, ये समझ में आ रहा है आपको। आगे हम लोग देखते हैं इसमें आपका अगला आपका फ्रेंड, ये फिजिकल ज्योग्राफी नहीं ह्यूमन ज्योग्राफी होगा, ये गलत यहाँ पर लिखा है। तो ह्यूमन ज्योग्राफी जो आपका हो गया फ्रेंड, इसमें मानव भूगोल, मानव भूगोल में क्या देखते हैं आपका मैन एंड इन्वायरमेंट रिलेशन क्या है, मानव और पर्यावरणीय संबंध क्या है, इसके बारे में, ग्रोथ डेवलपमेंट क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूंगा। पॉपुलेशन, जनसंख्या संबंधित काफी प्रश्न पूछे जाते हैं, जनसंख्या संबंधित काफी प्रश्न पूछे जाते हैं, जनजाति से संबंधित काफी प्रश्न पूछे जाते हैं, माइग्रेशन वगैरह से प्रश्न भी रहते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज आपका है जो वर्ल्ड ज्योग्राफी का पार्ट है, वर्ल्ड एग्रीकल्चर, वर्ल्ड के कृषि के बारे में पढ़ेंगे, कहाँ पर किस प्रकार की कृषि होती है, नॉर्थ अमेरिका में कैसी एग्रीकल्चर होती है, North America, South America, Africa, Australia, Europe, Asia, तो पूरे वर्ल्ड के एग्रीकल्चर के बारे में आप स्टडी करेंगे। जो इंडस्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, इसके बारे में बात करेंगे। जो लोहा इस्पात उद्योग है कहाँ पर है, लोहा उस इस्पात जितने भी महत्वपूर्ण उद्योग हैं वर्ल्ड के बारे में। उसके बाद आपका तृतीयक जो क्रियाएं होती हैं, मतलब जो सेवा क्षेत्र जो आपका होता है पूरे वर्ल्ड का, उसको हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद फिर आपका वर्ल्ड में थोड़ा सा सेटलमेंट के बारे में ज़्यादा प्रश्न पूछता पूछा जाता है, अर्बनाइजेशन वगैरह के बारे में बात करेंगे फ्रेंड, मिलियन सिटी के बारे में बात करेंगे, मिलियन सिटी के बारे में और मेगा सिटी के बारे में बात करेंगे, मिलियन सिटी क्या है, मेगा सिटी क्या है। और लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे फ्रेंड, लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे आपके वर्ल्ड में। तो ये प्रश्न जो आपका है, ये कॉन्टिनेंटल स्टडी जो हम लोग करेंगे, महाद्वीपीय अध्ययन करेंगे, जैसे बोस्टन कहाँ पर है, ठीक है, अजरबैजान कहाँ पर है, तो इस तरह के बहुत सारे, रेड सी का लोकेशन क्या है, रेड सी का लोकेशन क्या है, कोरल रीफ का जो ग्रेट बैरियर रीफ है उसका लोकेशन क्या है, मरे डार्लिंग रिवर कहाँ पर है, फ्लोरिडा कहाँ पर है। तो वर्ल्ड का जो लोकेशन होगा, लोकेशन से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जब मैं आपको कॉन्टिनेंटल स्टडी कराऊंगा, तो कॉन्टिनेंटल स्टडी कराऊंगा तो उससे आपका लोकेशन के प्रश्न जो है वो सारे आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो इन सब चीजों को हम लोग को स्टडी करना है। और उस तरह से अगर देखा जाएगा फ्रेंड आपका कि और आपका होगा मेजर नेचुरल रीजन क्या होता है, प्राकृतिक प्रदेश क्या होता है, इससे भी काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। प्राकृतिक प्रदेश, मुख्य जो प्राकृतिक प्रदेश हैं, इससे काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नेचुरल रीजन है, इसके बारे में बात करेंगे। Regional geography of develop country, तो ये जो आपका कॉन्टिनेंटल स्टडी करेंगे, महाद्वीपीय अध्ययन करेंगे, उससे आपका हो जाएगा। Regional geography of developing country, इसके बारे में केवल आपको देखना है कि कहां पर किस प्रकार का हो रहा है आपका, इन सब चीजों पर बात करेंगे। अब हम लोग बात करेंगे कुल मिलाकर, अभी तक मैंने आपको बताया, अभी तक मैंने आपको बताया फिजिकल ज्योग्राफी, ठीक है, और उसके बाद हम लोगों ने बताया world human and economic geography, world human and economic geography हो गया। और इसके अंतर्गत दो पार्ट हो गया फ्रेंड, एक तो आपका हो गया ह्यूमन एंड इकोनॉमिक और दूसरा आपका हो गया कॉन्टिनेंटल स्टडी, ठीक है। तो अब हम लोग तो ये आपका पोर्शन कराएंगे और इसमें आपका दो दिन आपका फिजिकल ज्योग्राफी होगा, दो दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी और दो दिन आपका जो होगा इंडियन ज्योग्राफी होगा। अब हम लोग इंडियन ज्योग्राफी में देखते हैं कि कहाँ से प्रश्न ज्यादा बनते हैं। अगर इंडियन ज्योग्राफी में देखा जाए तो प्रश्न ज्यादा कहाँ से बनते हैं। अगर प्रश्न को देखा जाएगा फ्रेंड, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, IAS पीसीएस कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कि कैसे प्रश्न बनते हैं। जैसे इंडियन ज्योग्राफी के बारे में देखा जाए तो इसका लोकेशन क्या है इंडियन ज्योग्राफी का, इसका अक्षांशीय विस्तार क्या है, इसका देशांतरीय विस्तार क्या है, इसके बारे में, इसका लैटिट्यूड, इसका इंडियन इंडिया का लॉन्गिट्यूड, टाइम जोन क्या है, टाइम जोन के बारे में देखेंगे बिल्कुल सारी चीजें। नेबर कंट्री कौन कौन सा है, नेबर कंट्री में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, चाइना, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, जितने भी नेबर कंट्री हैं उसके बारे में आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। क्लियर है। दूसरा है इंपॉर्टेंट स्टेट क्या है, इंपॉर्टेंट स्टेट जो आपका है जल संधि, स्थल संधि जो है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। स्टेट एंड their position, जितने भी भारत में राज्य हैं उनका क्या पोजीशन है, जे एंड के का लोकेशन क्या है, लद्दाख का लोकेशन क्या है, गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, बिहार है, झारखंड है, जितने भी स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरी है उसका लोकेशन क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। और उसके बाद फिर आपका स्टेट्स विथ इंटरनेशनल बाउंड्रीज के बारे में बात करेंगे। इसमें भी काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्टेट्स विथ इंटरनेशनल बाउंड्रीज, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा friend. State with international boundaries के अंतर्गत हम लोग ये देखेंगे कि मान लिया कि बांग्लादेश से कौन-कौन से राज्य मिल रहे हैं, नेपाल से कौन से राज्य मिल रहे हैं, पाकिस्तान से कौन से राज्य मिल रहे हैं। तो स्टेट विथ इंटरनेशनल बाउंड्रीज के बारे में हम लोग ऐसो इस पर ऐसो चर्चा करेंगे। क्लियर है? आगे फिर आपका होता है फ्रेंड फिजिकल फीचर्स। इंडिया का जो फिजिकल फीचर्स है, इंडिया का फिजिकल फीचर्स के अंतर्गत जैसे आपका हिमालय है, हिमालय जो आपका है ग्रेटर हिमालय है, मिडिल हिमालय है, शिवालिक है, वेस्टर्न हिमालय है, ईस्टर्न हिमालय है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर आपका जियोलॉजिकल फॉर्मेशन, जियोलॉजिकल फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। जियोलॉजिकल फॉर्मेशन जैसे आपका धारवाड़ क्रम क्या है, कुडप्पा क्रम क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। जितना भी आपका क्रम की चट्टाने हैं, ठीक है, किस कौन सी किस प्रकार की चट्टाने हैं इसके बारे में, यहाँ के क्लाइमेट के बारे में बात करेंगे, भारत के जलवायु के बारे में बात करेंगे, भारत की जो जलवायु है इसके बारे में, साउथ वेस्ट मानसून है, साउथ वेस्ट मानसून है, नॉर्थ ईस्ट मानसून है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। साउथ वेस्ट मानसून का फॉर्मेशन कैसे होता है, नॉर्थ ईस्ट मानसून का कैसे फॉर्मेशन होता है, इसके बारे में, और भारतीय मानसून को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, एल नीनो से कैसे संबंधित है, लानीना से कैसे संबंधित है, इंडियन ओशन डायपोल क्या होता है, आईओडी पॉजिटिव क्या है, आईओडी निगेटिव क्या होता है फ्रेंड, इसके बारे में, सदर्न ऑस्किलेशन क्या होता है, बहुत सारे क्लाइमेट जो प्रभावित है, जैसे मानसून क्या है, मानसून के मानसून क्या है, लैंड ब्रिज है, ठीक है, और सी, सी ब्रिज है, इसको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, कौन-कौन से फैक्टर हैं, इसके बारे में हम लोग जलवायु को पूरा, जेट स्ट्रीम कैसे प्रभावित करता है इंडिया के मानसून को, इसके बारे में, नॉर्थ ईस्ट मानसून को कैसे प्रभावित करता है, साउथ वेस्ट मानसून को कैसे प्रभावित करता है, इस पर हम लोग पूरे अच्छे तरीके से चर्चा करेंगे। भारत में नेचुरल वेजिटेशन है, भारत में नेचुरल वेजिटेशन है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। नेचुरल वेजिटेशन का क्या डिफिनेशन होता है, नेचुरल जो वेजिटेशन है, जो आपका फॉरेस्ट है, ठीक है फ्रेंड, जो आपका फॉरेस्ट है, वन है, उसका क्लासिफिकेशन क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर आपका सॉइल है, ठीक है, उसके बाद फिर आपका सॉइल है, तो सॉइल का, सॉइल का डेफिनेशन क्या है, सॉइल टाइप्स ऑफ सॉइल क्या है, सॉइल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, सॉइल प्रॉब्लम क्या है, सॉइल इरोजन क्या, क्या है, सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो इन सब चीजों पर ऐसो हम लोग पूरी तरह से हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये सब सारी चीजें जो हैं वो आपकी काफी इंपॉर्टेंट है।
और सॉइल कंजर्वेशन कैसे होगा, सॉइल कंजर्वेशन कैसे होगा, सॉइल इनफैक्ट है क्या, ठीक है, मिनरल्स है, नथिंग एल्स, और कुछ भी नहीं है। और सैंड सिल्ट क्ले का किसमें कितना डेंसिटी है, कितना परसेंटेज है, उसके आधार पर सॉइल का ब्लैक सॉइल है, रेड सॉइल है, लेटराइट सॉइल है, ओलुवियल सॉइल है, सैंडी सॉइल है, इनके बारे में सारी चीजों को देखेंगे। उसके बाद फिर आपका बायोडाइवर्सिटी क्या होता है, थोड़ा सा बायोडाइवर्सिटी के बारे में, फिजियोग्राफिक डिवीजन, मेजर पासेस, जितने भी महत्वपूर्ण दर्रे हैं, आपका लिपुलेख कहाँ पर है, नितिला कहाँ पर है, खैबर पास कहाँ पर है, जितने भी महत्वपूर्ण पासेज हैं, बहुत सारे पासेज हैं, थाल घाट क्या है, पाल घाट क्या है, भोर घाट क्या है, इसके बारे में सेनकोट्टा गैप क्या है, जितने भी महत्वपूर्ण पासेज हैं उसके बारे में हम लोग देखेंगे और क्या उसका इंपॉर्टेंस है और उसका लोकेशन क्या है, ठीक है। और उसके बाद आपका प्लेन के बारे में बात करेंगे, मैदानी क्षेत्र के बारे में, इंडियन प्लेन के बारे में। इंडियन प्लेन में आपका सिंधु गंगा मैदान क्या है, इंडस प्लेन क्या है, गंगा प्लेन क्या है, ब्रह्मपुत्रा प्लेन क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। अपर गंगा प्लेन क्या है, मिडिल गंगा प्लेन क्या है, लोअर गंगा प्लेन क्या है, इसमें क्या क्या समस्याएं हैं मैदानी क्षेत्रों में, इसका क्लासिफिकेशन क्या है, क्लासिफिकेशन क्या है, इंदुस जो नदी है उसके कौन कौन से महत्वपूर्ण सहायक नदियां हैं, उसके द्वारा निर्मित जो मैदान है, नॉर्दर्न प्लेन का आपका जियोलॉजिकल फॉर्मेशन कैसे है, इसके बारे में, फिजियोग्राफिक डिवीजन क्या है, कैसे ये मैदानों का जो डिवीजन हुआ है, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे आपका प्रायद्वीपीय पठार जो आपका है फ्रेंड, प्रायद्वीपीय पठार है, तो प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत इसका जियोलॉजिकल फॉर्मेशन क्या है, सेंट्रल हाईलैंड क्या है, नॉर्थ सेंट्रल हाईलैंड क्या है, साउथ सेंट्रल हाईलैंड क्या है, बुंदेलखंड का पठार है, बघेलखंड का पठार है, छोटा नागपुर का पठार है, रांची पठार है, हजारीबाग का पठार है, राजमहल की पहाड़ियां हैं, इन जितने भी आपके डक्कन प्लेटो है, कर्नाटका का पठार क्या है, दंडकारण्य पठार क्या है, तेलंगाना क्षेत्र क्या है, रॉयल सीमा कहाँ पर है, वेस्टर्न घाट किधर है, ईस्टर्न घाट क्या है, इन सारे चीजों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। इंडियन डेजर्ट के बारे में बताएंगे, जो आपका इंडियन डेजर्ट है इसके बारे में चर्चा करेंगे, जो कोस्टल प्लेन आपका है, जो तटीय मैदान है और जो आइलैंड है, इसके बारे में हम लोग पूरा चर्चा करेंगे। बिल्कुल मोहन जी गुड इवनिंग। आज संख्या थोड़ी कम है, सभी लोगों को जानकारी नहीं हो पाई, तो थोड़ा लाइक शेयर मैक्सिमम कर दो यार आप लोग। उसके बाद फिर आपका रिवर सिस्टम है फ्रेंड इंडियन ज्योग्राफी में, तो रिवर सिस्टम में जैसे आपका हिमालयन रिवर है, हिमालयन रिवर है, इसके बारे में हिमालयन रिवर में मुख्य रूप से क्या है, इंदस है, इंदस है, सिंधु नदी है, गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है और इनकी सहायक नदियां हैं।
ठीक है, इंदस की जो सहायक नदियां हैं, झेलम है, चिनाब है, रावी है, ब्यास है, सतलज है, और उत्तर से मिलने वाली जो नदियां हैं उसमें बहुत सारी नदियां हैं, उसके बारे में आपको बताएंगे। द्रास नदी है, सिगार नदी है, गास्टिन रिवर है, बहुत सारी रिवर है, गिलगिट रिवर है, श्योक रिवर है। तो कौन कौन सी महत्वपूर्ण नदियां हैं, सुलेमान श्रेणी से निकलने वाली कौन कौन सी नदियां हैं जो सिंधु की सहायक है, एग्जाम में पूछा गया है। प्रायद्वीपीय भारत की कौन कौन सी नदियां हैं, कृष्णा है, कावेरी है, गोदावरी है, इसके बारे में बात करेंगे। महानदी है, पालघाट है, थाल सॉरी घाट प्रभा है, माल प्रभा है, तुंगभद्रा नदी है, पेन्नार नदी कौन सी है, कावेरी की सहायक नदी कहाँ है, कौन सी नदी कहाँ से निकल रही है, इन सारे चीजों के बारे में डिटेल बात करूंगा। एक एक चीजें आपके टिप्स और लिप्स पर रहेगी। रिवर बेसिन क्या होता है, रिवर बेसिन के बारे में बताएंगे। ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है, ड्रेनेज पैटर्न क्या होता है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे फ्रेंड। कौन सी नदियां किस प्रकार की ड्रेनेज पैटर्न को बनाती हैं, जैसे आपका जैसे आपका डेंड्रिटिक पैटर्न क्या होता है, ट्रेलिस पैटर्न क्या होता है, बारबेट पैटर्न क्या होता है, बहुत सारे प्रकार होते हैं। रेडियल पैटर्न क्या होता है, सेंट्रीपिटल पैटर्न क्या होता है, सेंट्री सेंट्रीफ्यूगल पैटर्न क्या होता है, इन सारे प्रकार के सारे चीजों को बिल्कुल बताऊंगा। अनामिका बिल्कुल good evening, welcome and be in touch. And regional development and planning के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर देंगे फ्रेंड। आपका हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है इंडिया में और मेजर डैम डैम जो आपका है उसके बारे में बताएंगे। West flowing river, west flowing river कौन कौन सा है, नर्मदा है, ठीक है, ताप्ती है, साबरमती है, माही है, ये सब नदियां जो है, लूनी है, ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। नर्मदा ताप्ती एस्चुरी क्यों बनाती है, नर्मदा ताप्ती एस्चुरी क्यों बनाती है, डेल्टा क्यों नहीं बनाती है, क्या रीजन है। ईस्ट फ्लोइंग रिवर जो आपका है, जितने भी भारत की महत्वपूर्ण नदियां जो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं वो सब पूरब की ओर क्यों जाती हैं। अभिजीत कुमार वेलकम, ग्रैंड, बिल्कुल स्वागत है अभिजीत, सभी लोग बने रहो। तो ईस्ट फ्लोइंग रिवर जो आपका है उसका ईस्ट की ओर क्यों फ्लो होता है, इसके पीछे जियोलॉजिकल क्या हिस्ट्री है इसके पीछे, इसके बारे में आपको बताएंगे। इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर के बारे में बात करेंगे फ्रेंड, रिवर इंटरलिंकिंग के बारे में बात करेंगे, जो रिवर इंटरलिंकिंग के क्या सिग्निफिकेंस हैं, क्या इसके ड्रॉबैक हैं, इसके बारे में बात करेंगे। तो बहुत सारी चीजें हैं फ्रेंड इसमें आपका जबरदस्त होने वाला है, ठीक है। मानसून के बारे में आपका, जैसे मानसून क्या है, ड्राइविंग मैकेनिज्म के बारे में बात करेंगे। ड्राइविंग कौन कौन है जो भारतीय मानसून को प्रभावित करता है, एल नीनो क्या है, लानिना क्या है, एल नीनो मोडेकी क्या है, लानिना मोडेकी क्या है, इन सब आईओडी क्या है, क्या इसका इंपैक्ट होता है, ग्लोबल इंपैक्ट क्या होता है एल नीनो का, इस पर चर्चा करेंगे। सीजन क्या होता है फ्रेंड, मौसम क्या है, साइक्लोन क्या होता है, इतना ज्यादा साइक्लोन जो ट्रॉपिकल साइक्लोन क्यों आगमन हो रहा है, क्या इसका रिलेशन है क्लाइमेटिक चेंज से, कितना टेम्परेचर चाहिए, ये सब क्वेश्चन पूछा गया है UPSC दो हज़ार ये जो आपका 2020 में जो UPSC का एग्जाम हुआ प्रीलिम्स में, ये क्वेश्चन पूछा गया था साइक्लोन के संदर्भ में, और सारे क्वेश्चन में एमसीक्यू के साथ, एमसीक्यू के साथ सारी चीजें टिप्स और लिप्स पे रहेगी, गारंटी के साथ। सारी चीजें याद करने की जरूरत नहीं है, मेरे क्लास में याद करने की जरूरत नहीं है, बस केवल बने रहो और चीजों को समझते जाओ। कॉपी पेन लेके बैठो, साथ में एटलस लेके बैठो। आपको और सब्जेक्ट पढ़ना है पढ़ो, मेरे क्लास में जो ध्यान से पढ़ोगे और एक एक चीजों को पढ़ाऊंगा। 1991 से ज्योग्राफी पढ़ रहा हूं, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल 1991 से ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं और मैं स्टूडेंट रहा हूं डॉक्टर सविंद्र सिंह का, जिसकी बुक्स आप लोग पढ़ते हैं। डॉक्टर सविंद्र सिंह हमारे एचओडी थे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जब मैं वहां पे पढ़ाई कर रहा था, और मैं उनके कहने पर ही मैं उनके कहने पर ही मैंने ज्योग्राफी को ऑप्ट किया, ज्योग्राफी को मैंने लिया। नहीं तो मैंने दूसरा सब्जेक्ट ले रखा था फ्रेंड। मैं साइंस बैकग्राउंड का था, मैंने ट्वेल्थ साइंस से कर रखा था, जूलॉजी बॉटनी मेरा सब्जेक्ट था और मैंने साइंस बैकग्राउंड का मैं था। लेकिन मैं जब इलाहाबाद में गया और इलाहाबाद में इलाहाबाद में अब मैं क्या बताऊं, बहुत पुरानी बात है, इलाहाबाद में जो एंट्रेंस एग्जाम होता है फ्रेंड, तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन में मैंने 500 में 482 स्कोर किया था। 91 में आप सोच सकते हो 500 का एग्जामिनेशन था, मैंने 482 स्कोर किया था। और डॉक्टर सविन सिंह के कहने पर, डॉक्टर सविन सिंह सर के कहने पर, उस समय हमारे एचओडी थे, उसके बाद फिर मैंने ज्योग्राफी लिया, बहुत ही मजा आने लगा और पढ़ते गया पढ़ते गया, ठीक है ना। तो ये सब सारी चीजें फ्रेंड, ये चर्चा हुई तो मैंने बता दिया, तो आप इस तरह से देख सकते हैं फ्रेंड। तो इसमें हम लोग एल नीनो और ला नीना जो आपका है, El Nino La Nina season के बारे में बात करेंगे, साइक्लोन के बारे में बात करेंगे। तो आप सोच सकते हैं फ्रेंड कि 91 से लेकर अभी आपका कितना समय हो रहा है, 2000 अभी 21 आपका है, कितना लंबा है, और उस समय से मैं ज्योग्राफी से कनेक्टेड हूँ, बहुत सारे एंगल से पढ़ा हूँ, बहुत सारे चीजों से पढ़ा हूँ फ्रेंड। एस एस ओझा सर का नाम आपने सुना होगा friend, S S Ojha sir का आपने नाम सुना होगा, एस एस ओझा सर का आपने नाम सुना होगा। अभी कुछ दिन पहले उनका देहांत हुआ, मैं उनका भी शिष्य रहा हूँ और मैंने उनसे क्लाइमेटोलॉजी और ओशनोग्राफी मैंने काफी पढ़ा, ठीक है। बहुत दिनों से आपने, अभी तो आप लोग बहुत बच्चे हैं मेरे सामने, बहुत नए हैं आप लोग। आरबी सिंह का आपने नाम सुना होगा फ्रेंड, आरबी सिंह सर से मैं पटना गया था पढ़ने के लिए, ठीक है। आरबी सिंह सर से भी मैं पढ़ा और क्या कोरिलेशन किस तरह, बहुत अच्छा अनुभव रहा उनके साथ। तो इसलिए इंडियन ज्योग्राफी और बहुत एंगल से सारे चीज़ों को देखा है फ्रेंड।
आगे देखते हैं हम लोग, अगला हम लोग देखेंगे मिनरल्स एंड इंडस्ट्रीज के बारे में बात करेंगे। अगर भारत के मिनरल के बारे में बात किया जाए, हम्म, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एल नीनो ला नीना सब याद करा दूंगा यार। तो मिनरल्स एंड इंडस्ट्री के बारे में, मिनरल, भारत में मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है इसके बारे में बात करेंगे। कहाँ पर किस प्रकार आयरन है, कॉपर है, ये सब प्रश्न पूछा जाता है। कहाँ पर किस प्रकार का मिनरल पाया जाता है। इंडस्ट्रियल पॉलिसीज के बारे में बात करेंगे। इंडस्ट्रियल पॉलिसीज आपका इंडियन इकोनॉमी में भी पढ़ेंगे आप, और यहाँ पर भी आपका है। लोकेशन आपका है फ्रेंड, लोकेशन के बारे में एक एक चीजें हम लोग चर्चा करेंगे। एग्रीकल्चर में आपका, एग्रीकल्चर में आपका बहुत सारी चीजें हैं। लैंड यूटिलाइजेशन क्या होता है, टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस क्या है, ग्रीन रिवोल्यूशन क्या है, फर्स्ट ग्रीन रिवोल्यूशन क्या है, सेकेंड ग्रीन रिवोल्यूशन क्या है, बहुत सारी चीजें हैं। सॉइल एंड क्रॉप का क्या पैटर्न होता है, क्रॉपिंग पैटर्न क्या होता है। तो एग्रीकल्चर तो अभी काफी अहम मुद्दा बना हुआ है। हाँ बिल्कुल हिंदी में पढ़ाऊंगा फ्रेंड, आज syllabus है तो syllabus जो है उसको मैं इंग्लिश में कर दिया हूँ और कल से पूरा आपका हिंदी में मैटर चलेगा, ठीक है ना। और कल मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, कल वेडनेसडे और थर्सडे है, तो वेडनेस थर्सडे को मैं वर्ल्ड ज्योग्राफी कराऊंगा। और कल मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ नॉर्थ अमेरिका। कल मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, कल मैं स्टेट करने स्टार्ट करने जा रहा हूँ नॉर्थ अमेरिका। और इस तरह से आपका इरिगेशन पैटर्न क्या है इंडिया में, इरिगेशन पैटर्न है, इसके बारे में बात करेंगे। लैंड रिफॉर्म क्या है फ्रेंड, लैंड रिफॉर्म क्या है, चकबंदी क्या है, भूमि सुधार क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। एनिमल हस्बेंड्री क्या है, इसके बारे में, गवर्नमेंट स्कीम क्या क्या चलाए जा रहे हैं, इन सारे चीजों पर हम लोग चर्चा करेंगे। नेचुरल वेजिटेशन एंड फौना क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, इसके बारे में, प्राकृतिक वनस्पति है उसके प्रकार क्या है इसके बारे में, रेनफॉल पैटर्न क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, इन सब इनके बारे में, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, तो इन सब चीजों के बारे में हम लोग ऐसो चर्चा करने वाले हैं। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में ट्रांसपोर्टेशन क्या है, हाईवे क्या है, इनलैंड वाटरवेज क्या है, लेटेस्ट आपका पावर एंड एनर्जी सेक्टर क्या है, conventional and non conventional source of energy क्या है, एनर्जी कंजर्वेशन क्या है, इन सारे चीजों के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। उसके बाद फिर आपका ट्राइब्स है, पॉपुलेशन है, जो नया डेटा है, नया जो सेंसस आपका है फ्रेंड, जो भी 2011 का चल रहा है, अब 2021 में होगा। तो ये सारी चीजें होने वाली हैं कल से, और, और भी बहुत सारी चीजें हैं फ्रेंड। तो यहाँ पर ऐसो हम लोग इतना ही रहने देते हैं। और नहीं, ये जो आपका होगा ये ऑप्शनल से नहीं, ये मैं आपका करा रहा हूँ फ्रेंड, ये जीएस के लिए रहेगा। और फिर से एक बार बता दूं आपको कि मंडे ट्यूसडे जो हम लोग करेंगे वो आपका फिजिकल ज्योग्राफी करेंगे। मंडे ट्यूसडे आपका फिजिकल ज्योग्राफी होगा, और आपका वेडनेसडे और थर्सडे आपका है, ये हिंदी में होना है फ्रेंड। आज syllabus था आपका, उसको इंग्लिश में कर दिया, हिंदी में भी syllabus दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा इंग्लिश आना चाहिए फ्रेंड। तो फिजिकल ज्योग्राफी में हम लोग क्या करेंगे, वर्ल्ड ज्योग्राफी करेंगे। और वर्ल्ड ज्योग्राफी के अंतर्गत एक आपका है कॉन्टिनेंटल स्टडी और दूसरा आपका है रिसोर्सेज, ठीक है, वर्ल्ड रिसोर्सेज, ठीक है, मतलब संसाधन भूगोल। तो कॉन्टिनेंटल स्टडी के अंतर्गत कल क्या है, कल वेडनेसडे है, तो कल हम लोग चर्चा करने वाले हैं फ्रेंड। कल हम लोग नॉर्थ अमेरिका स्टार्ट करेंगे और नॉर्थ अमेरिका कम से कम आपका तीन क्लासेस चलेंगी नॉर्थ अमेरिका में, जितने भी क्लासेस लगे North America, South America, Africa, Australia, Europe, Asia, तो कॉन्टिनेंटल स्टडी करेंगे। और कॉन्टिनेंटल स्टडी करने का भी एक तरीका है, कल मैं आपको बताऊंगा। सभी लोग कल एटलस अपने पास रखेंगे, सभी लोग आप लोग एटलस रखेंगे। सबसे पहले क्या होता है, पॉलिटिकल स्टडी करते हैं, उसके बाद हम लोग फिजिकल स्टडी करते हैं, उसके बाद फिजिकल में आपका पर्वत है, पठार है, मैदान है, झील है, नदी है, जितने सारे चीज़ों को देखेंगे, आइलैंड है। उसके बाद फिर वहाँ पर मिनरल्स क्या पाए जाते हैं, वहाँ पर इंडस्ट्री कौन-कौन से हैं, वहाँ पर एग्रीकल्चर पैटर्न क्या है, वहाँ पर इंडस्ट्री पैटर्न क्या है, वहाँ पर ट्रांसपोर्ट पैटर्न क्या है, वहाँ तो ये सारी चीज़ों के बारे में मतलब एक एक, तो कल से जो है हम लोग वर्चुअली हम लोग एक एक कॉन्टिनेंट को स्टडी करेंगे और आपको नॉर्थ अमेरिका कल से घुमाना शुरू करूंगा, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका कल से आपको घुमाना शुरू करूंगा और एक एक प्लेसेस के बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि वर्ल्ड के लोकेशन से जो आपका है कौन सा एटलस, कोई भी ऑक्सफोर्ड का ले लें एटलस फ्रेंड, ऑक्सफोर्ड का एटलस ले लें, या आप कोई भी, ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी एक अच्छा सा ऑक्सफोर्ड, ज़्यादा मैं तो ऑक्सफोर्ड ही यूज़ करता हूँ, तो ऑक्सफोर्ड का स्टूडेंट एटलस ले लें और उसको देखें अच्छे तरीके से। जो भी मैं प्लेस आपको बताते जाऊंगा उसको तुरंत क्या करेंगे, और मैं आपको बिल्कुल मूव करूंगा। देखो नॉर्थ अमेरिका में यहाँ पर आप हो, नॉर्थ अमेरिका में आप यहाँ पर हो, ये फ्लोरिडा है, ये मैक्सिको का लोकेशन आपका है, ये आपका मिसिसिपी है, ये मिसौरी नदी है, ये कोलोराडो है, ये रिवर है, ये लाक है, ये लेक है, सुपीरियर है, ईरी है, ह्यूरन है, ओंटेरियो है। ये सारा चीजें मैं आपको एक एक चीज करके मैं आपको बताते चलूंगा, तो बिल्कुल आपको सारी चीजें बिल्कुल याद हो जाएगी, टिप्स एंड लिप्स पे आ जाएगी, बस क्या बने रहो, ठीक है ना। तो मंडे ट्यूसडे हमारा फिजिकल ज्योग्राफी का सेशन होने वाला है और वेडनेसडे थर्सडे को वर्ल्ड ज्योग्राफी का सेशन होना है, और फ्राइडे सैटरडे को, फ्राइडे सैटरडे को फ्रेंड हम लोग बात करेंगे, फ्राइडे और सैटरडे को हम लोग बात करना है इंडियन ज्योग्राफी पर, बस ये रखना है कि भैया एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, फिजिकल ज्योग्राफी का एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी का एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा और इंडियन ज्योग्राफी का एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। कॉपी पेन लेके बैठो, एटलस अपने पास रखो और यहाँ से सारे पीडीएफ वगैरह बिल्कुल आपको सारे मिलते चले जाएंगे। ज्योग्राफी आपका जबरदस्त तरीके से तैयार हो जाएगा, बिल्कुल बी इन टच सभी लोग रहें, मैक्सिमम लाइक शेयर करते रहें फ्रेंड। और कल हम लोग सभी लोग अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका के टूर पे जाएंगे और भी जितने लोगों को आप जोड़ना चाहते हैं जोड़ लें। और कल हम लोग पहुंचेंगे वहां पर और उसके बाद हम लोग तीन दिन वहां पर रहेंगे फ्रेंड, तीन या चार दिन रहेंगे नॉर्थ अमेरिका में। और नॉर्थ अमेरिका में तीन चार दिन रहने के बाद पूरा अच्छे तरीके से वहाँ के पर्वत, वहाँ के पठार, वहाँ का जो नॉर्थ अमेरिका के जो मैदान है, ग्रेट में ग्रेट लेक्स एरिया है, इन सब चीज़ों पर बात करेंगे, देखेंगे, घूमेंगे, कौन-कौन सी महत्वपूर्ण नदियां हैं, इन नदियों को देखेंगे। यहाँ पर ग्रैंड कैनियन कहाँ पर है, काफ़ी चर्चा में है। मोजेब मरुस्थल कहाँ पर है भैया, मोजेब मरुस्थल को भी देखेंगे, जहाँ पर फिल्म की शूटिंग काफ़ी होती है, उन सब चीज़ों को। हॉलीवुड कहाँ पर है और आपका कैलिफोर्निया का लोकेशन क्या है, फ्लोरिडा का लोकेशन क्या है, सारी चीज़ों को कल हम लोग अच्छे तरीके से तीन दिन नॉर्थ अमेरिका में रहेंगे। उसके बाद फिर दो दिन साउथ अमेरिका में, फिर तीन दिन अफ्रीका का दौरा करेंगे, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया तो दो दिन में ही घूम लेंगे, फिर तीन दिन एशिया में लगेगा फ्रेंड, और तीन दिन कम से कम यूरोप में। तो ये सारे क्षेत्रों में हम लोग घूमते हुए और उसके बाद टूर करते हुए एक अच्छा सा एक्सपीरियंस लेकर फिर हम लोग आगे चलेंगे। तो ये आपका मंडे ट्यूसडे फिजिकल ज्योग्राफी और वेडनेसडे थर्सडे आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी और फ्राइडे सैटरडे इंडियन ज्योग्राफी। तो वीकेंड जो है हम लोग इंडिया में मनाएंगे। वीकेंड जो हमारा रहेगा फ्रेंड इंडिया में एक एक चीजें, जे एंड के, लद्दाख, कहाँ पर क्या क्या चीजें हैं, अच्छे तरीके से एक अच्छा अनुभव रहेगा। एक बार बढ़िया से पढ़ लो, बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इतना ही रखते हैं फ्रेंड। और एमसीक्यू करना है तो मेरी कौन कौन सी क्लासेस चलती है मैं आपको बता दूं फ्रेंड। मेरी जो क्लास चलती है, मेरी जो क्लास चलती है सुबह ग्यारह बजे चलती है, Unacademy स्पेशल क्लास, जिसमें मैं इंडियन ज्योग्राफी का एमसीक्यू कराता हूं। तो जिनको भी इंडियन ज्योग्राफी का एमसीक्यू करना है वो आ सकते हैं। उसके बाद फिर मैं एक बजे Unacademy स्पेशल पे ही मैं इन्वायरमेंट का एमसीक्यू कराता हूँ, इन्वायरमेंट का एमसीक्यू कराता हूँ। और उसके बाद फिर तीन बजे आपका ज्योग्राफी का ऑप्शनल होता है, तीन बजे ज्योग्राफी ऑप्शनल होता है फ्रेंड, तीन बजे ज्योग्राफी ऑप्शनल होता है। और शाम को छः बजे आपके साथ आता हूँ, जिसमें है सो हम लोग ज्योग्राफी को जीएस के रूप में पढ़ रहे हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग, ये मेरे क्लास का शेड्यूल है और आपको मैराथन वगैरह भी मिलते जाता है, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं। Thanks for compliment. सभी लोग एक बार शेयर करके जाओ भाई, जितना ज़्यादा लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, जितना ज़्यादा हो सकता है इसको करो। और मेरा कोड आपका है RKS10, मेरा कोड है फ्रेंड। तो एडमिशन लेने के लिए, Subscription लेने के लिए मेरे कोड, रेफरल कोड का इस्तेमाल करें, लाइक शेयर मैक्सिमम करें, चैनल को प्रमोट करें फ्रेंड। और बिल्कुल शाम को छः बजे डेली इस चैनल पे मिलूंगा और ज्योग्राफी में सारी चीज़ों को आपको एक एक करके कंप्लीट करता जाऊंगा और संडे को एमसीक्यू भी कराऊंगा आपका फ्रेंड, ठीक है ना। तो इतना ही रहने देता हूँ। और आइकॉनिक है और प्लस है, दोनों में से किसी में ले सकते हैं, बट आइकॉनिक बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको एक strategy के साथ एक पूरी टीम है Unacademy में जो आपको गाइड करती है। तो पवन, बिल्कुल thanks पवन। सभी लोग मैक्सिमम लोगों को जोड़ते चले जाओ फ्रेंड, थोड़ा ज़्यादा लोग जुड़ते हैं तो मोटिवेशन होता है, तो थोड़ा आप लोग सपोर्ट करो इसमें चैनल को। और आज मेरी फर्स्ट क्लास है इसमें, इस चैनल पे, ऐसे तो काफ़ी दिनों से ले रहा हूँ Unacademy पे, और no doubt Unacademy best platform है बिल्कुल। जो कंटेंट है यहाँ पर वो बिल्कुल लाजवाब है, जो मैनेजमेंट है यहाँ पर और जो मेंटर है फ्रेंड Unacademy को चलाने वाले, they are मतलब ग्रेट ह्यूमन बीइंग, तो बहुत अच्छे हैं और स्टूडेंट फ्रेंडली वर्क कर रहे हैं। घर बैठे आप तैयारी कर रहे हैं, आपको दिल्ली आने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। और मेरे कोड का यूज़ करें फ्रेंड और Subscription लें, क्योंकि केवल यूट्यूब पे सारी चीज़ें नहीं मिल पाती हैं। आप जब लेते हैं आप एडमिशन तो आपको बहुत सारे बेनिफिट होती है, ठीक है फ्रेंड। तो बिल्कुल मनीषा मेहरा जी, सभी लोगों का, मोहन, जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का। और आप लोग सभी लोग हमेशा इसी तरह जुड़े रहें और अपनी preparation करते जाएं। सभी लोग शेयर कर दें, मैक्सिमम शेयर कर दें फ्रेंड। इस आज की जो क्लास है उसको मैक्सिमम सपोर्ट करें, पहली क्लास है तो मैं तो आपसे कुछ मांग नहीं रहा हूँ, बस यही कर रहा हूँ कि जहां जहां जितना ज़्यादा शेयर करना है इसको शेयर कर दें। तो ठीक है friend, okay bye, see you, all the best. और फिर मिलते हैं शाम को छः बजे sharp six P M. Okay bye, see you, all the best.